हेलो दोस्तों फिर से सागे दे मेरा चैनल पे मेरा चैनल का नाम है इलेप्ट्रोनिक्स इंडिया मैं लो टन फिल लेकर आया हूँ एक नया पॉल्ड नया टीबी जो हमारे पास एक सैंसुंग टीबी है 15 इंच का टीबी आप लोग देख सकते हैं एक फ्रैट टीबी है और इस पास्काइब जोरूर कर लेना बेल आइकोन को दाबा देना और नोटिफिक्स रॉन कर देना मैं जब भी नया नया वीडियो लेकर आऊंगा आप लोग को मिल कर आएंगे ठीक है दोस्तों इसका पॉब्लेम आज दिखा देता हूँ दोस्तों यह जो एसी प्लाग है एसी प पॉब्लेम होता है वही पॉब्लेम आ रहा है मतलब दोस्तों हमारा पावर सेक्शन से पॉब्लेम आ रहा है इसी रिए दोस्तों मैं टीबी को खोल के पहले से ही रखा हूँ और इसको पॉलसन करके भी दखाऊंगा दोस्तों इसका जो आउटपूट जो EST होता है एसी का जो टांजिस्टर होता है यह टांजिस्टर हमारा ख़राब हो जायेगा तो इस वाला पॉब्लेम आएगा इसलिए दोस्तों क्या करूंगा इस बाला टांजिस्टर को पहले ही खोल के चेक करूंगा और चेक करने के बाद ही पाता चलेगा हमारा पॉपलेम क्या है ठीक है दोस्तों मैं इस टांजिस्टर को ओपेन कर लेते हैं दोस्तो मैंने यह बाला जो आउटफू टांजिस्टर था इस टांजिस्टर को ओपेन करके मैं इस बाला टांजिस्टर को चेक पुराना बाला टांजिस्टर था यह टांजिस्टर को मैंने जब चेक किया तो यह बाला टांजिस्टर हमरा स्वाटेज निकला मतलब हमारा पूरी तरह से तिन लेक हमारा स्वाट हो गया है और इसलिए हमारा जो इन्पुट से जो भोल्टे जाता है भोल्टे जाने के बाद हमारा है सिस्टेम को स्वाट करके राख दिया था इसलिए हमारा सिस्टेम चालू नहीं हो पा रहा था और हमारा पावर इंडिक इंडिकेटर नहीं जल रहा था वह बाला पॉब्लेम सौल्ट हुआ की नहीं इसलिए दोस्तों क्या करूंगा यह बाला पावार को इन कर देता हूं इन कर देने के बाद दोस्तों देखेंगे हमारा जो पावार इंडिकेटर होता है वो चलता है की नहीं दोस्तो आजु पावर इंडिकेटर है प्लाग इन के बाद भी अभी तक पावर इंडिकेटर नहीं जल रहा है मतलब दोस्तो आभी तक अभी तक हमाора पॉबलेम रहे गया है उसके बाद मैं क्या करूँगा यह जो हन्डेड और एक हन्डेड और लेंड लोँगा और LAM लेने के बाद मैं क्या करूंगा इस बाला जो शिस्टेम है जो हमारा 110 बोल्ट 125 जो बोल्ट का जो कनेक्सिन है इसको कनेक्सिन एक 100 ओर LAM को इस कैपस्टर पे कनेट कर देंगे तो पाता चल जाएगा हमारा power success से कितना voltage निकल रहा है और सही तरीक से निकल के आ रहा है की नहीं इसलिए मैं क्या करूँगा इसको connect कर लेते हैं दोस्तो मैंने यह 100W lamp को connect कर चुका हूँ connect कर देने के बाद मैं TV को power दूँगा power in करता हूँ in करने के बाद दोस्तो देखिए हमारा जो power lamp लगाया हुआ है 100W के लिए 100W lamp लगाया हुआ है जो 125 voltage पे वो देखिए हमारा voltage up down हो रहा है मतलब हमारा power section से भी कुछ problem आया है और इसलिए यह बाला problem दे रहा है मैं क्या करूंगा इस पे 125 जो voltage होता है वो voltage को पहले चेक करेंगे इस बाला point पे हमारा voltage होना चाहिए 125, 110W जो भी होता है देखिए दोस्तो हमारा voltage up down हो रहा है कभी कभी 40W तक हो रहा है कभी 110W हो जा रहा है लेकिन दोस्तो हमारा इस बाला जो problem दे गया है इसलिए हमारा इस टी पे सो कोई subline नहीं जाएगा और हमारा इस बाला output transistor खाराब हो जाने से बाद ही इस बाला हमारा power section का problem आया है इसलिए क्या करूंगा इस power section को आच्छी तरह से check करना पड़ेगा और check करने से पता चल जाएगा दोस्ते एक चीज़ देखिए हमारा जो power section है power section के जो photocabler को subline देने के लिए एक हमारा छोटा सा transistor यूच किया जाता है जो transistor का number होता है 400, 431 का जो हमारा transistor लगाया हुआ है transistor भी खराब हो सकता है और जो हमारा 125 भोल्ट से हमारा साबलाई दिया जाता है जो resistant को देख साबलाई दिया जाता है वो transistor को transistor भी खराब हो सकता है इसलिए दोस्तों मैं करूँगा मैं TV को आप करके मैं एबल रेजिस्टेन जो है एबल रेजिस्टेन को ओपेन करूँगा ओपेन करके मैं इस पर निया वाला रेजिस्टेन लागा हूंगा रागाने के बाद हम लोग देखेंगे हमारा power section सही होता है कि नहीं ठीक है दोस्तों मैं रेजिस्टेन को ओपेन करके निया वाला रेजिस्टेन लागा के चेक करेंगे कि दोस्तों मैंने जो रेजिस्टेंगों ब्वाता रहा था ही रेजिस्टेंगों मैंने ओपेन कर चुका हूँ ऑपेन करने के बाद कोramos सूं कर देहरा है देख सकते हैं अस Nós ये और मेरा मीटर पे कोई भी सो नहीं हो रहा है और हमारा ज्यादा ओम्स का ज्यादा भैलू बाड़ गया है इस रेजिस्टेंट का और रेजिस्टेंट पे हमारा कोई भी जला हुआ नहीं है लेकिन ये बाला रेजिस्टेंट हमारा काम नहीं कर रहा है इसलिए दोस्तों क्या करूंगा एक resistant लूँगा और इसपे मैं soldering कर दूँगा मैंने दोस्तों इसपे एक resistant लिया हूँ जो resistant का नामबर आप लोगोगों को दिखाने के पोछिस करता हूँ देखिए अमारा ये 22k का हमारा resistant है resistant को इसपे connect कर देते हैं कि दोस्तों मैंने इस बाला रेजिस्टेंट को अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर चुका हूं करने के बाद मैं क्या करता हूं पावार को इन करता हूं इन करने के बाद दोस्तों देखिए हमारा जो पावर इंडिकेटर नहीं जल रहा था वह हमारा पावर इंडिकेटर जल के बुझ गया ह। मैं फिर से दिखा देता हूं देखे मैं पावर को इन करता हूं और हमारा यह वाला इंडिकेडर जल रहा है । मतलब दोस्तो हमारा पावर का पॉबलन था वह भो चुका है और जो हमारा लैम अपडें हो रहा था वह बाला पॉबलम भी अमरा शाल हो चुका है उसके बाद दोस्तों देखेंगे इस पर हमारा कितना बोल्टे जाता है देखें दोस्तों यह वह ऊपन किया था ऊपन किया उस रिप्लस करके मैं और फीन्ऎा टनिस्टर करूंगा दोस्तों इस टनिस्टर का नामबर आप देख सकते हैं जो हमारा नामबब था वो दी 1878 था त्लागल साथता मैं इसको चेंज करके मैं इसको लगाँ две 2499 आप अधांग रहोगहोंगा तन इस टे करूंगो हमारा जो सिस्टेम हो चालू होता है की नहीं थीक्श हो इस कॉनेट कर लेते हैं दोस्तों मैंने ये बाला टाइजिस्टर को कानेट कर चुका हूं कानेट करने के बाद मैं टीवी को फिर से पावर दूंगा पावर देने के बाद जो हमारा पावर इंडिकरत जलना चाहिए वो तो जाय गया है जलने के बाद हमारा टीवी पे भी पावर आ चुका है उसके ब बाद दोस्तो मेरा तो लैम जाल रहा है मतलब हमारा जो येस्टी है येस्टी स्टार्टिंग होना चाहिए उसके बाद दोस्तो क्या करूंगा हमारा सिस्टेम पे चेक करूंगा ये जो लैम है जो लैम को कानेट कर देने से हमारा बोल्टेज को दाबा कर राखा है इस लैम को सब्सक्राइब यह रहा है इसके बाद भी आभी काम कर रहा है उसके बाद बी अभी तक स्टार्टिंग नहीं है जो हमारा पिक्चर आना चाहिए और हमारा इस्ट से जो फोल्टेज इस्ट चालू होने के बाद हमारा कुछ फोल्टेज निकलता है जो हमारा 200 बोल हो सकता है 185 इसका बोल्टेज निकलना चाहिए दोस्तो एला डायट के बाद में हमारा इस पोईंट पर हमारा बोल्टेज निकलना चाहिए दोस्तो देखिए हमारा यहाँ पे 1 बोल्ट दिखा रहा है और जो हमारा 14 प्लास 14 माइनस जो होता है 14 प्लास यह बाला 14 प्लास और यह बाला 14 माइनस जो बोल्टेज निकलना चाहिए जो हमारा भार्टिकल सिस्टेम के लिए ओबाला भी वोल्टेज हमारा नहीं आ रहा है देखे दोस्तो हमारा कुछ भी वोल्टेज नहीं है मतलब दोस्तो हमारा EST सेक्षन अभी तक चालू नहीं है उसके लिए दोस्तों क्या करूंगा हमारा होरिजन्टल सिंक जो होता है वो चालू होता है कि नहीं चालू है क्या नहीं उसको चेक करने के लिए मैं क्या करूंगा एक LED लेंब लोंगा LED बाल्ब जो होता है LED बाल्ब लेके इस पॉइंट पे मैं कानेट कर दूंगा जो छोटा चालू नहीं ओर आ है इसलिए ठीक है दोस्तों इसपहली डी को कानेट कर देते हैं दोस्तों मैंने हैं एक लीडी spre SAS कर चूका हूं और मैं TV को power देता हूँ, power देने के बाद जो हमारा power engine करना चाहिए बो तो जाल गया है, लेकिन अबी तहग हमारा LED जालना चाहिए ओ हमारा horizontal sink चालू नहीं है, इसलिए क्या car check करना पड़ेगा जो हमारा horizontal coil पे इस पॉइंट पे हमारा बारा बोल तक होना चाहिए ओब आला भोल्टेज नहीं आ रहा है देखे दोस्तों हमारा कुछ भी इस पे हमारा भोल्टेज नहीं है मतलग दोस्तों हमारा अभी तक हमारा होरेजेंटल सेक्षेन रानिंग नहीं है होरेजेंटल पे जब तक हमारा वोल्टेज नहीं आएगा वोल्टेज नहीं आने के कारण हमारा सिस्टेम पे और इस्टी चालू नहीं होगा और हमारा जो इंडिकेटर है इंडिकेटर भी नहीं जालेगा उसके लिए क्या करना पड़ेगा देख चेक करना पड़ेगा इस पॉइंट पे देखे दोस्ते रे और इस बाला पॉइंट पर चेक करेंगे तो देखेंगे दोस्तों हमारा zero volt आ रहा है मदलब दोस्तों हमारा जो running voltage होना चाहिए स्टार्टिंग voltage होना चाहिए और कोईल पर इस बाला पॉइंट पर भी voltage नहीं आएगा इसलिए दोस्तों यह बाला डायोट को चेक करेंगे तो पाता चाल जाएगा दोस्तों मैंने PCB को पाले लिया हूं और देखने के बाद मुझे पाता चला यह जो डायोड है यह टायोड हमारा दिया गया है एक यह डायोड हमारा रानिंग गٌटेज के लिए आप अज्टाइन व Uncle इस्टीं के लिए दोस्तों मैंने सिस्टेम का जो होरेजेंटल पॉब्लेम आया होरेजेंटल सिंग के लिए पॉब्लेम आया है वह बाला पॉब्लेम सॉल्फ होता है कि नहीं ठीक है दोस्तो मैं क्या करूंगा यह बाला डायेट को मैंने ओपेन कर चुका हूँ एरा यह डायेट कुरी तरह सा बास्ट हो चुक डायट ले लूँगा और इसका नामबर है 4007 इस डायट को मैं क्या करूँगा इस पे कानेट कर देते हैं इस पे कानेट कर देंगे कानेट कर देने के बाद मैं टीबी को पावार दूँगा तो पता चाल जाएगा हमारा होरीजेंटल का जो पावार हो जो भोल्टेज होता है वोल्टेज आता है कि नहीं दोस्तो इस वाला डायट को मैंने connect कर चुपा हूँ connect करतेने के बाद मैं TV को पावा देता हूँ तो हमरा Power Indicator जल जाता है उसके बाद दोस्तो देखिए दोस्तो हमरा जो Power Indicator लगाय था जो हमरा horizontal का salad we。」 시ंक के लिए मैं इंडिकेटर लगाया था वू जल गया है मतलब दोस्तों इस boli point पे भी हमारा voltage वोल्ट और इस boli point पे भी देखे वन 7.4 volt आ रहा है मतलब दोस्तो हमारा tb starting हो जाने के बद इस boli point पे voltage आ गया है और दोस्तो एक चीज़ देखिए जो हमारा यह बाला जो running voltage के लिए मैं बाता रहा था इस पे हमारा जो vertical के लिए सबलाई दिया जाता है जो voltage वो voltage आ रहा है जो 12 voltage 1 आ रहा है और इस बाला point पे भी 11.4 है इसलिए दोस्तो इस बाला point पे हमारा voltage आ चुका है देखे 10.7 और इस point पे भी voltage देखिए 10.3 मतलब हमारा जो voltage आना चाहिए और voltage आने के बाद हमारा indicator जल गया है और दोस्तो एक चीज़ देखिए हमारा TV पे जो picture आना चाहिए और picture भी आ चुका है देखिए दोस्तो हमारा टीबी पे picture आ चुका है मतलब दोस्तो हमारा जो problem था वो solve हो चुका है और एक बार फिर से मैं बाता देता हूँ कहां कहां पे problem था दोस्तो हमारा जो टीबी पहले आया था टीबी को आने के बाद मैं देखा तो हमारा जो 125 का जो बोल्टेज होता है वो बोल्टेज पूरी तरह से सौट होके बैटा गया था और हमारा जो output transistor था वो transistor हमारा खराब हो चुका था इसलिए मैं नियाबाल टांजिस्टर लगाया है उसके बाद मैं देखा हूं क्या हमारा जो 125 का जो बोल्टेज निकलना चाहिए था वोooh voltage हमारा upstream हो रहा है इस लिए मैं क्या किया इस वाला जो रिस्टं को मैंने open करके निया बाला एक 10 लागा कि हमारा बोल्टेज को जही कर दिया हूं उसके बाद मैं टिभी को स्टार्टिंग करने के कोशिच कर रहा था तो हमारा टिभी के जो होरेजन्टल जो कोयल होता है कोयल पर कोई बोल्टेज नहीं था और इसलिए मैं चेक किया तो यह बाला डायोड हमारा खराब निकला यह डायोड को मैंने फिर से नया बाला लागा चुका हूँ और लागाने के बाद हमारा टीबी पूरी तरह से चालू है और हमारा जो पॉबलेम था वो पॉबलेम भी करके मैं अब लोगों को पिक्चार दिखा देता हूँ दोस्तों मैंने एभी को कानेट कर चुका हूँ और टीबी को पावाद देता हूँ आमर पावार इंडिकेटर नहीं जाल रहा था वो पावार इंडिकेटर भी जाल चुका है और हमारा टीवी भी स्टार्टिंग है औ दोस्तो देखिए दोस्त आमारा जो टीबी बे कोई भी पिक्चर नहीं था और हमारा टीबी का कोई भी लाइड नहीं था और पावर इंडिकेटर भी नहीं जाल रहा था वो बला पॉबलेम मामारा शॉल्प हो चुका है मतलब दोस्तो आज का जो पॉबलेम था वो शॉल्प हो चुका है इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को लाइक से और सस्काइब जरूर कर देना बेल आइकन को दाबा देना और लोटिफिकसन अन कर देना जब भी मैं नया नया आवे ऐसे बाला वीडिय लेके आउंगा आप लोग को मिलते रहेंगे ठीके दोस्तो मिलते हैं नेक्स वीडियो पर तब तक के लिए दोस्तो गुड़ बाई